आज की इस वीडियो में हम कंपेयर करने वाले हैं ultraviolette F77 electric bike के बेस वेरिएंट standard को इसके top variant recon के साथ। और इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको बताने वाला हूं कि इस बाइक का बेस वेरिएंट क्यों ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी है और अगर आप भी इस बाइक को लेना चाहते हो तो क्यों आपको इसका बेस वेरिएंट लेना चाहिए। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो सबसे पहले हम कंपेयर करते हैं इन दोनों बाइक्स के Battery, चार्जिंग और range को। इस बाइक के standard वेरिएंट में आपको 7.1 किलोवाट आवर की Battery मिलती है। वहीं पे इसके top variant recon में आपको 10.3 किलोवाट आवर की Battery मिल जाती है। standard वेरिएंट में कंपनी 206 किलोमीटर की range क्लेम करती है। वहीं पे इसके top variant में कंपनी 306 किलोमीटर की range क्लेम करती है। तो इसके top वेरिएंट में हमें 100 किलोमीटर की ज़्यादा range मिल जाती है कंपेयर टू बेस वेरिएंट। अब बात कर लेते हैं चार्जिंग टाइम की। तो इन दोनों बाइक्स के साथ आपको एक standard चार्जर मिल जाता है और दोनों ही बाइक्स के लिए अगर आपको फास्ट चार्जर चाहिए होगा तो वो भी आपको इसमें अवेलेबल कराया गया है। दोनों ही बाइक्स में standard चार्जर से एक घंटा चार्जिंग करने के बाद 35 किलोमीटर की range मिलती है। वहीं पे अगर हम फास्ट चार्जर का यूज करते हैं तो एक घंटा चार्जिंग करने के बाद 75 किलोमीटर की range इन दोनों ही बाइक्स में मिल जाती है। और बात करेंगे एग्जैक्ट चार्जिंग टाइम की, तो कंपनी ने यहाँ पर कहीं भी इसका चार्जिंग टाइम दोनों ही बाइक्स का क्लियर नहीं कराया है, पर तीन से चार घंटों में आप इसके standard चार्जर से इसको फुल चार्ज कर सकते हो। इन दोनों ही बाइक्स में आपको थ्री राइडिंग मोड्स देखने को मिल जाते हैं, ग्लाइड, कॉम्बैट और बैलिस्टिक। ऐसे थ्री राइडिंग मोड्स आपको इन दोनों ही बाइक्स में मिल जाते हैं। और बात करेंगे इन तीनों ही मोड्स में मिलने वाली range की, तो इसके standard वेरिएंट के ग्लाइड मोड से 176 किलोमीटर की range मिलती है, वहीं पे कॉम्बैट में 135 किलोमीटर की और बैलिस्टिक मोड में 118 किलोमीटर की range मिल जाती है। अगर हम बात करते हैं top वेरिएंट में मिलने वाले range की, तो top वेरिएंट के ग्लाइड मोड में 261 किलोमीटर की range, कॉम्बैट मोड में 200 किलोमीटर की range और लास्ट में बैलिस्टिक मोड में 171 किलोमीटर की range इसके top वेरिएंट में मिल जाती है। तो ओवरऑल अगर हम देखेंगे range में, तो इसके top variant recon में हमें काफ़ी बढ़िया range देखने को मिल जाती है कंपेयर टू इसके बेस वेरिएंट standard से। अब कंपेयर कर लेते हैं इन दोनों बाइक्स के performance को। standard वेरिएंट की मोटर प्रोड्यूस करती है 36.2 bhp की पावर, वहीं पे top वेरिएंट की मोटर प्रोड्यूस करती है 38.9 bhp की पावर। तो इतना कुछ ज़्यादा डिफरेंस आपको इसके पावर में फील नहीं होगा, थोड़ा बहुत ज़्यादा पिकअप आपको इसके top वेरिएंट में मिलेगा, बाकी ज़्यादा कोई डिफरेंस इसके पावर में आपको इन दोनों ही बाइक्स के वेरिएंट में नहीं मिलेगा। उसके अलावा बेस वेरिएंट में 85 न्यूटन मीटर का टॉर्क, वहीं पे top वेरिएंट में 95 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिल जाता है। बेस वेरिएंट में 140 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड, वहीं पे इसके top वेरिएंट में 147 किलोमीटर की टॉप स्पीड मिल जाती है। इसका बेस वेरिएंट 0 टू 60 सिर्फ 3.4 सेकंड्स में अचीव कर लेता है, वहीं पे top variant 3.1 seconds में अचीव कर लेता है। और अगर बात करेंगे 0 टू 100 की, तो इसका बेस वेरिएंट 0 टू 100 8.3 सेकंड्स में अचीव कर लेता है, वहीं पे इसका top variant 8 seconds में अचीव कर लेता है। और इन दोनों ही बाइक्स में आपको थ्री डिफरेंट लेवल्स की ब्रेक रीजनरेशन मिल जाती है। अब बात करते हैं इन दोनों गाड़ियों के Battery और मोटर की वारंटी की, तो इसके बेस वेरिएंट में आपको थ्री इयर्स और थर्टी थाउजेंड किलोमीटर की वारंटी इसके Battery और मोटर पे मिलती है। वहीं पे इसके top variant में फाइव इयर्स और फिफ्टी थाउजेंड किलोमीटर की वारंटी मिल जाती है। बेस वेरिएंट में आपको एक ऑप्शन मिल जाता है, अगर आप ज़्यादा पे करते हैं थोड़ा बहुत तो आपको top variant जैसी फाइव इयर्स और फिफ्टी थाउजेंड किलोमीटर की वारंटी भी मिल जाती है। उसके अलावा अगर हम ओवरऑल व्हीकल की वारंटी की बात करेंगे तो इन दोनों ही वेरिएंट्स में आपको थ्री इयर्स और थर्टी थाउजेंड किलोमीटर की वारंटी मिल जाती है। तो यही कुछ डिफरेंसेस है इस बाइक के बेस वेरिएंट और top variant में। और अगर हम बात कर लेते हैं इस बाइक के बेस वेरिएंट और top variant के कॉमन features की, तो जो भी सारे features इसके top variant में आते हैं, जैसे कि LED headlamps, LED DRL, LED tail lights, dual channel ABS, 5 inch TFT screen with Bluetooth connectivity, WiFi connectivity and data connection. उसके अलावा जो भी स्मार्ट features आते हैं जैसे कि headlight auto on off, ambient light sensor, navigation, ride history and analytics और इसी के सारे जो बहुत सारे बाकी के features मिलते हैं इसके स्मार्ट features में, वो सारे के सारे हमें सेम टू सेम मिल जाते हैं इसके बेस और top variant में। यानी कि इसके top variant में आपको दूसरा कोई भी एडिशनल फीचर नहीं मिलेगा। जो भी सारे features आपको बेस वेरिएंट में मिल जाते हैं वही सारे के सारे आपको top variant में भी मिलते हैं। top variant में सिर्फ एक बड़ी Battery मिल जाती है जिससे आपको बढ़िया range मिल जाती है, थोड़ी ज़्यादा पावर मिलती है, पर कोई भी एडिशनल फीचर आपको नहीं मिलता। बात करेंगे इसके बेस वेरिएंट की एक्स शोरूम price की, तो इसकी एक्स शोरूम price है थ्री लाख एटी थाउजेंड। वहीं पे इसके top variant की एक्स शोरूम price है फोर लाख फिफ्टी फाइव थाउजेंड, यानी इसके बेस वेरिएंट से इसका top variant seventy five thousand ज़्यादा महंगा है। तो अब बात कर लेते हैं सेवेंटी फाइव थाउजेंड एक्स्ट्रा देने पे आपको इसके top variant पे क्या-क्या मिल जाता है। तो डिज़ाइन वाइज और features वाइज कोई भी डिफरेंस नहीं मिलेगा, सिर्फ Battery थोड़ी बड़ी मिलेगी जिससे range भी थोड़ी ज़्यादा मिलेगी और थोड़ी ज़्यादा पावर मिलेगी। उसके अलावा दूसरा कोई भी डिफरेंस इन दोनों वेरिएंट्स में नहीं है। तो अब बात कर लेते हैं कंक्लूजन की, कि आपको इसका बेस वेरिएंट लेना चाहिए या फिर top variant लेना चाहिए। तो मेरे अकॉर्डिंग तो आपको इसका बेस वेरिएंट ही लेना चाहिए, क्योंकि इसके top variant में जो भी सारे features आते हैं वो सारे के सारे आपको कॉमन मिल जा रहे हैं इसके बेस वेरिएंट में। सिर्फ डिफरेंस इतना ही आ रहा है कि इसमें थोड़ी कम range मिलती है और थोड़ी कम पावर आपको मिल जाती है, पर इसके पावर में इतना भी कोई बड़ा डिफरेंस नहीं है।
सिर्फ range में ज़्यादा डिफरेंस है। और वैसे भी ये एक इलेक्ट्रिक बाइक है तो आपको इसका यूज़ सिर्फ सिटी में ही करना होगा, क्योंकि अभी तक हमारे इंडिया में हर किसी जगह पे चार्जिंग स्टेशंस अवेलेबल नहीं है। तो ऐसे में आप इस बाइक को लेकर बहुत लॉन्ग राइड पर नहीं जा सकते, सिटी में या फिर आसपास की जगह पर ही आप इसको ले जा सकते हैं। तो ऐसे में इसके बेस वेरिएंट में काफ़ी अच्छी range 200 किलोमीटर की मिल जाती है, जो कि सफिशिएंट रहती है सिटी में और शॉर्ट ट्रिप पे जाने के लिए। तो इसी वजह से आपको इसका बेस वेरिएंट लेना चाहिए। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो कमेंट्स में ज़रूर बताइए और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही वीडियोस आगे देखने के लिए। Thanks for watching.